Assalamualaikum dear students, अमीर करता हूँ आप सब घर वाफियत से होंगे चलिए आए जी हम आज की lecture को स्टार्ट करते हैं आज की lecture में हम डिसकस करेंगे Fundamental Principle of Counting Fundamental Principle of Counting ठीक है? Counting कहते है शमार करना तो अगर हमारे पास कोई भी एक काम होगा एक कोई भी काम होगा हम उस काम को कितने तरीकों से कर सकते हैं उस टास्क को कितने तरीकों से प्रफार्म कर सकते हैं उसको हम कहते हैं Count करना इस काम को किन तरीकों से कर सकते हैं या चार तरीकों से या पांच तरीकों से इन चीज़ों को Count करना Counting और Principle of Counting है यानि कि इस चीज़ को count करने का जो principle होगा उसको हम principle of counting कहेंगे और यह इतना basic है, इतना सादा है, इतना simple है कि इसको हम fundamental principle of counting कहते हैं fundamental कहते हैं simple को, सादा को, basic बातों को, ठीक है तो यह basic principle of counting कहले या fundamental principle of counting कहले अगर हमारे पास एक काम है जिसको हमने देखना है कि इसको कितने तरीकों से हम कर सकते हैं तो इस पर मैं कुछ principle apply करूँगा, कुछ rules apply करूँगा जिन्हें fundamental principle of counting कहते हैं और हम रूल कौन से होंगे, तो सबसे पहला rule आता है addition principle, जिसे the sum rule भी कहते हैं अब इस काम को कितने तरीकों से किया जा सकता है, यह देखने के लिए हम इस पर कुछ principles लगाएंगे, कुछ rules लगाएंगे जिसे हम fundamental principle of counting कहते हैं, और वो rule some rule भी हो सकता है, product rule भी और वो principle addition principle भी हो सकता है, multiplication principle भी, ठीक है अब यह fundamental principle of counting, यानि कि basic principle of counting, यह इतना simple, इतना basic, इतना साधा है कि इसका कोई proof भी नहीं है, एक चोटी से example देता हूँ, मैं आपको कहता हूँ कि बाहर बारश हो रही है, देखो, तो आप देखके आए, आपने हाँ कहा दिया हो रही है, अगर नहीं हो रही है, अगर यह चीज क्या है, यह एक principle है, कि मैंने आपको कहा जाओ, बाहर देखक है, यानि कि अगर कोई भी चीज है, तो इसके लिए मैं आपको कहा देता हूँ, देखके हैं, यह चीज है के नहीं, तो यह इतनी सादा बात है, इतनी simple बात है, इसको हम कैसे proof कर सकते हैं, इसी तरह fundamental principle of counting इतना सादा है, कि हम इसको proof नहीं कर सकते हैं, इसका proof भी नहीं है, तो आप खुद ही मान जाएंगे, कि हाँ जी यह बाते सची हैं, तो इतनी simple है कि इसका proof नहीं है, तो चलिए आए, हम स्टार करते हैं, सबसे पहले हम इसका introduction देखते हैं, ठीक है, introduction में यह सारी theory लिखी गई हैं, इनको हम डिसकस करते हैं, discrete math और combinatorial mathematics, यहनकि combinatorics और discrete math की study ह वो start ही in two basic principles से होती है, two basic principles of counting से होती है, जिन में से पहला हमारे पास sum rule है, और दूसरा product rule है, discrete math और combinatorics की study ही, दो basic principles से start होती है, जिनको हम sum rule भी कहते हैं, और product rule भी, जिनको हम addition principle भी कहते हैं, और multiplication principle भी, अब the statement and initial application of these rules appear quite simple, अब sum rule और product rule कैसे apply करना है, और इसने कैसे काम कर यह इतना ज्यादा simple है, इन तो high simple है, ठीक है, लेकिन अगर complicated problem आजाएं, लेकिन अगर complicated problems आजाएं, तो फिर हम problems को चोट-चोट इसो में divide करते हैं, इस पर apply करते हैं, यह सारी चीज मैं समझाता हूं आपको, देखें, अब यह चीज मेरे पास, एक यह वाली चीज आगई, ठीक है, यह वाली चीज, अब यह कोई ना कोई एक काम है, ठीक है, इस से काम को करने के 5 तरीके हैं, आपको पता चल गया, ठीक है, इस काम को करने के 5 तरीके हैं, इस problem को 5 तरीकों से solve कर सकते हैं, आपको पता चल गया, तो यह तो बहुत easy काम हो गया, लेकिन अगर हमारे प और पास कोई बड़ी प्रोब्लम आजाए, ठीक है, अगर हमारे पास कोई बड़ी प्रोब्लम आगई है, एक बड़ी प्रोब्लम आगई है, तो इसको कैसे solve करेंगे, छोटी प्रोब्लम और छोटा टास्क था, तो हमने easily इन पे डूल्स अप्लाए कर लिये, fundamental principle of counting apply करके हमने पता कर लिया कि इस काम को करने के 5 तरीके हैं, लेकिन अगर एक बड़ा काम आजाए, एक बड़ी प्रोब्लम आजाए, तो बचपन में मैंने एक लाइन पड़ी थी, कि तक्सीम करो और फटा करो, अगर कोई बड़ी प्रोब्लम है, या बड़ा टास्क है, त इसको हम partially solution कहते हैं, ये देखे, partial solutions, ठीक है, और फिर इन सो भी partial solution को अकठा करके जो हमारे पास answer आएगा, उसको final answer कहते है, या solution कहते है, एक और चोटी से example देता हूँ, ये मेरे पास एक बड़ा problem था, ठीक है, और इस पे fundamental theorem of, fundamental principle of counting लगाना बहुत ज़्यादा मश्किल था तो मैंने इसको four, बड़ाबर हिसों में divide कर लिया, ठीक है, इस पे fundamental principle लगाउगा, तो मुझे पता चला, इस काम को करने के दो, दो तरीके हैं, ठीक है, और अगर ये problem equal नहीं है, तो इस काम को करने के तीन तरीके है, और इस काम को करने के फॉर तरीके है, ठीक है, ठीक है, और हमें इस ability को यानि के बरे-बरे मसले को decompose करने के लिए चोट-चोटी चीजों में divide करने वाली ability पे काम करना चाहिए इसको develop करना चाहिए तो आगे हम यही approach को use करेंगे ठीक है चलिए आएए पहला principle देखते हैं जिसे दास rule of sum भी कहते हैं ठीक है यह मेरे पास एक काम आगया ठीक है टास्क नमर वन क्या देते हैं और इस काम को हम M तरीकों से कर सकते हैं इस काम को M तरीकों से किया जा सकता है वाइल जबके a second task एक दूसरा काम भी आगया जिसको हम N ways से perform कर सकते हैं तो यह आगया हमारे पास दूस्ता काम और इसको हम N ways से perform कर सकती है N ways से perform कर सकती है ठीक है? यानि कि यह काम इतना सिंपल था कि हमें directly पता चल गया कि इसको M तरीकों से कर सकते हैं यह काम इतना सिंपल था हमें directly पता चल गया कि इस काम को N तरीकों से किया जा सकता है अब बगर मैंने कहना हो कि इस पूरे काम को मैंने प्रफार्म करना है इस पूरे काम को यानि कि एक ऐसा काम जिसमें मजीद दो काम हो उनको प्रफार्म करना है तो उस काम को करने के कितने तरीके है ठीक है यहाँ पे कंडिशन आ गई यानिके दो कामों को हम अकठा ही परफार्म नहीं कर सकते या ये काम करेंगे या ये काम करेंगे अगर मैं काम नबर वन को परफार्म कर दूँ तो ये डबा जो है ये कंप्लीट हो जाएगा ठीक है? या मैं टास्क नबर टू को परफार्म कर दूँ तो ये डबा जो है ये फिर भी कंप्लीट हो जाएगा तो इस पूरे डबे को करने के कितने तरीके हैं? काम नबर वन को परफार्म करने के M वेज हैं, काम नबर दो को करने के N ways हैं और इन दोनों में से अगर एक भी हम काम करेंगे तो यह पूरा डबा यह पूरा डबा यह complete हो जाएगा तो इस पूरे डबबे को करने के कितने ways हैं यह हमने find करना है ठीक है? तो summer rule हमें कहता है कि हम इन दोनों में से किसी एक काम को perform M plus 1 तरीकों से कर सकते हैं ठीक है? तो जो तरीके हमारे पास आएंगे इस पूरे डबबे को करने के लिए वो M plus N है M plus N है ठीक है? तो यह चीजे हम एक example से इससे पहले एक और चीज़ बता दूँ कि उन्होंने का है कि दोनों काम एक ही वक्त में perform नहीं किये जा सकते So this is another system we can perform simultaneously तो या यह काम करेंगे या यो यह काम करेंगे तो यह या यादिके ओर यहां पे बादर, बड़ यादर यहां पे प्लस आइगा का है अगर वो कहता कि यह भी काम करना है और यह भी काम करना है तो और के लिए फिर हम यह Ilka मिन blir दुटे करते ठीक है लेकिन उन्हें ने का है या यह काम करना है एक ही वक्त में दोनों काम नहीं करने तो या के लिए हम और कावड यूज़ करेंगे और और आपको पता है प्लस के तोड़ पर यूज होता है ठीक है तो यह हमने प्लस करा दिया एक चोटी से एक्जेंपल है उसको समयते है मैंने एक बच्चे को कहा कि जाए आप लाइबरेडी से मैध की बुक लेके आए इसकी मैध की बुक लेके आए वो या तो एक book को उठाएगा, काम फिर भी पूरा हो गया वो या दूसरी book को उठाएगा, काम फिर भी पूरा हो गया यानि के वो 40 में से किसी एक book को भी उठा सकता है, ठीक है यानि के, और अगर किसी एक book को भी उठा लिया कितनी 50 books पढ़ी हो तो वही बात कि उसके पास 50 choices होंगी कि मैं इन 50 कताबों में से एक लेगी जाओ एक और च्छटी example देखें कि अगर save भी पढ़ा हो और arm भी पढ़ा हो और strawberry भी पढ़ी हो और मैं कहूं कि आप इन तीनों में से ये तीन चीज़े हैं एक च्वाइस इस तरह कि तीनों में से एक को सेलेक्ट करना है और तीन च्वाइस ये हैं कि आप इसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं आप इसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं यानि कि एक ही काम को तीन तरीकों से कर सकते हैं क्यूंकि आपने एक जीज़ेक्ट करनी हैं इसी तरह आप math की book को 40 तरीकों से select कर सकते हैं, आपके पास 40 choices है math की book को select करने के, इसी तरह आपके पास 50 choices है science की book को select करने के लिए, ठीक है, ये दो काम होगे, अब देखें, अब अगर मैं आपको बेजी हूँ, जब मैंने आपको कहा कि math की book लेका हैं, तो आपके पास 40 तरी करेंगे कि मैं math की 40 books में से एक book लेकर जाओं या मैं science की 50 books में से एक book लेकर जाओं ठीक है तो आपके पास total 90 ways होंगे ठीक है या math की book या science की book तो या के लिए हम यहां पर और का वाइड यूज करेंगे तो और के लिए आपके पता है plus का sign यूज होता है यह हमने some rule लगा दिय कि या 40 books में से एक book select करनी है या 50 books में से एक select करनी है यानि कि इस मकमल काम को करने के लिए हमारे पास 90 ways है 40 प्लास 50 नाइटी वे दाफ़ा हम सोचेंगे कि मैं कौन सी book लेके जाओं यानि कि हमारे पास 90 replicated होंगी या मैं इस math की book में से एक book ले सकता हूं या मैं science की book से एक book l यूज किया थे काम 1 को M 3 को से किया जा सकता था काम 2 को M 3 को से और अगर दोनों में से एक काम करना है तो इसको M plus M 3 को से किया जा सकता है थे अब ये काम जो हमने M और N की बात की ये different भी हो सकते है तो पहले इसको remove कर देते हैं इन चीज़ों को ताकि आपको note के बारे में समझ आ सके है एक काम के related जैसे first class के related तो इसमें हमारे पास M तरीके होते हैं ठीक है और M ways ये हम अलएदा अलएदा अज्यूम करके चलते हैं ठीक है और इस statement में कोई contradiction नहीं आने चाहिए ये तमाम text के लिए दूस्त होना चाहिए यानिकि ये जो हम M तरीके लेके चलते हैं यानिके math क में सब्कारबागी praw के चलते हैं एक जैसे और वुदना अच का विव राऔर से तो छूरूंस ऑनृट के में सब्सकता है तो तो एक स्टूड़ के रूक नइन सब्सक्रीके से सब्यख्त को example number two है कि the rule can be extended beyond two tasks अब दो कामों से हम तीन कामों पे ले आए कि एक student है तो उसका एक teacher है उसका एक teacher है उससे for instance a computer science instructor computer का एक teacher है who has say seven different introductory books each on java अब teacher को तीन कताबे आती है teacher को C++ आती है language इसकी teacher को साथ कताबे आती है teacher को इस subject की साथ कताबे आती है teacher को java की साथ कताबे आती है ठीक है और teacher को pearl की साथ कताबे आती है यानि के teacher को इन तीन books की साथ साथ कताबे आती है C++ की साथ कताबे आती है java की साथ कताबे आती है pearl की साथ कताबे आती है और अब ये teacher student को कहता है कि इन साथ-साथ-साथ कताबों में से जो मर्जी आप, जिसमें आप इंट्रेस्टीड है, वो स्टूडेंट जो है इस इन बुक्स को स्लेट कितने तरीकों से कर सकता है, वो चीज़ हमें पूछी गई है ठीक है, तो ये M1, ये पहला टास्क है और इसको करने के 7 ways है, ये दूसरा टास्क है, इसको करने के 7 ways है तीसरा टास्क है, इसको स्लेक्ट करने के स्टूडेंट के पास 7 ways है तो स्टूडेंट जो है, वो 21, यानि कि 21 जो है या वो इन साथ बुक्स में से एक बुक्स स्लेक्ट करेगा यह इन साथ books में से एक book स्वफरेगा यह इन साथ books में से एक book स्वेक्ट करे का तो यहाँ का वर्ड यूज है 7 Plus 7 Plus 7 One याँ इजकल के स्टूटेंड के पास 21 वेज हैं 21 जवाइसे हैं के वो इसी एक book को स्वेक्ट करे तो यही चीज़ उने बताई गए अब next example पर चलते हैं next example कहते हैं कि वो पीछे बार ही example है लेकिन अब जो teacher है वो दो हो गया the computer science instructor example has two colleagues उसके बाद दो colleagues है तीक है अब दो colleagues है teacher के पास है दो colleagues है एक colleague आगया और दूसरा colleague आगया one of these colleagues has three text books इसके पास three text book के है ठीक है किस पे analysis of algorithm पे और दूसरे के पास five books है दूसरे के पास five books है और if n denote the maximum number of different books और n भी दिनोट करता है maximum books को ठीक है of different books on this topic that this topic instructor can borrow from them then are, अब देखे उन्हानने काया कि एक को लीक के पास three books है analysis of algorithm के उपर ठीक है, ये मैंने लिख लिए अब कहा गया है the other दूसरे के पास five books है such text books such text books इस जैसे ही five books है तो वो five books अलाइदा भी हो सकती है और same भी हो सकती है ठीक है और कहा गया है कि अगर अलाइदा होगी तो n डिनोट करेगा total number of books को ठीक है यही तीन जो है इसमें आजाएंगे तो total वो five books को select कर सकता है अगर जो ये three books है इसमेंसे दो books इसके पास है तो ने उपर चेशाए को collect कर सकता है अगर इसके पास एक books है वो इसके पास है यहां three में यहानिकाь सिंपल बात है कि यह उपर इसके पास 3 बुक्स है. ठीक है? तो अगर यह 3 और यह 5 यह 3 लाइडा बुक्स है. यह 5 लाइडा बुक्स है. तो टॉटल 8 बुक्स हो जाएंगे. लेकिन कि इन मे से éénक शी एक एसी है, जो कि इस 5 में आ है. तो 5 books ये, इसमें 1 book repeat होगी बाकी 2 बची, तो 7 books हो जाएंगी अगर इसमें हमारे पास अगर इसके पास 2 repeated books हैं, जो के इस 5 में हैं तो इस वकत 5 ये और 2 repeat होगी इंद बारा, लेकिन 1 बची 6 हो सकती है ठीक है, और अगर इसके पास 5 books अगर इसके पास 5 books हैं, और इसके पास 3 की 3 books repeat हैं फिर ये total 5 different books होगे, ठीक है तो वो student जो है वो कम से कम 5 books को select कर सकता है और maximum से maximum 8 books को select कर सकता है, ठीक है 8 books को उस वकतर सेलेक्ट कर सकता है, जब ये 3 और 5 different हो और वो 5 books को उस वकर select कर सकता है जब ये 3 जो है, ये 3 books है, ये 5 में ही शामिल हो और वो 5 से 8 के दर्मियान, यानि कि 6 books को उस वकर select कर सकता है जब 2 books, इन 3 में से 2 books पांच वाले में हो और वो 7 books उस वकर select कर सकता है जब इन 3 में से 1 book जो है, ये 5 वाले में हो उन्हें काया के इंट्राइंग्टूर्च अडिसीन ओफ प्लांट। हमने प्लांट अक्सपेंशन पे रिसेर्च करनी थी, तो एड्मिनीस्टेटर ने बारा एक लर्की आयएे, और इसकी दो कमेटी कमेटी है, जर्ल और एक में उस नेer रिखें उसने और एक में उसने रिक्टी में उसने प्लांट अग्स्पनिशन पे,'ट, तो एक में उसने रिखें और एक में इन्होंने plant expansion पे research कर ली और मैंने इस लर्की ने एक दिन select कर लिया Monday और Monday को, Monday को अगर वो कहे कि मैंने research जो किया है उसका result सुनना है तो वो कहे कि मैंने इन दोनों में से एक का सुनना है या मैं इसका सुन सकती हूँ या मैं इसका कि क्या result निकला तो फिर इस पे some rule apply होगा five plus seven यानि कि उस लर्की के पास इतनी twiceis है कि इन तमाम members में से एक member से result सुने और इन तमाम members में से एक member से result सुने ठीक है लेकिन अगर वो कह दे लर्की कहे के committee number one ने Monday वाले दिन चीज़ बतानी है और committee number two में से ने Tuesday वाले दिन कोई चीज़ बतानी है और दोनों ने बतानी है तो इस वकत five multiply by seven आएगा यानि कि total उसके पास दो twiceis होंगी वो यह होगी five multiply by seven अब ये twiceis कैसे आई तो मैं आपको बताता हूँ ये committee number one के five members है five members है ठीक है और ये committee number two के seven members है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और एक, साथ, ठीक है इस committee ने Monday वाले दिन हमें चीज़ बतानी है और इस committee वाले दिन से हमने Tuesday वाले दिन अब वह हो सकता है यहां से पहले member की बात सुनें यहां से वह पहले की सुनें तो एक way हो गया यहां से पहले की बात सुनें यहां से दूसरे की सुनें दूसरा way यहां से पहले की यहां से इस वाले की तीसरा way यहां से इसकी यहां से पहले जो है यहां से पहले सलेक्ट करें यहां से हरे को एक को सलेक्ट करें यहां से इसको यहां से इसको यहां से इसको यहां से किसी को यहां हो सकता है वह एक इसको स्लेक्ट करें और इन सभी में से एक को स्लेक्ट करें तो यह सारे टोटल वेज जो होंगे वह फाइफ मुल्टिप्लाइब सैवन यानिके 25 बनेंगे यह देखें एक दो तीन चार पांच चे और साथ पहले की वज़ा से साथ बनें दूस्ती की व नेक्स अगर हम भी लेखें तो आता है परड़ट रूल तो इसी को परते हैं जो कि हमने यूज किया यह परड़ट रूल कहता है कि अगर एक कीज़र बने उसको हमने stages में divide कर दिया, एक first stage और एक second stage और वो काम उसी वक्त मकमल हो सकता है जब हम दोनो stages को करेंगे ठीक है, देखें एक काम था, इसको हमने दो कामों में divide कर दिया, दो stages में divide कर दिया अगर ये चीज़ करेंगे, तो हमारा काम मकमल नहीं होगा हमें साथ ये भी लाजमी करना पड़ेंगा, अगर दोनों काम करेंगे, उस वक्त ये मकमल होगा ठीक है, पहले हम परके क्या है थे, अगर इस डब्बे को complete करना है, तो इस डब्बे के अंदर एक काम है और इस डब्बे के अंदर दूसरा काम है, या इसको करें, तो फिर भी ये डब्बा complete हो जागा पूरा, या इसको करें, फिर भी ये पूरा डब्बा complete हो जागा और यहाँ पे हम R का वाड यूज़ करते थे, और यहाँ पे हम प्लस साइन यूज़ करते थे, ठीक है, लेकिन अब वो product principle है, यह कहता है कि अगर एक डब्बे में दो काम हैं, दो stages हैं, ठीक है, तो ये काम मुकंब करने से डबा बुडा नहीं होगा, इस काम को भी करना एक stage को करने की M possible outcome है, और दूसरे को करने के लिए N possible outcomes है, then the total procedure can be carried out in the designated order in M cross N, तो ये total ways होगे, एक designator order में एक काम को करने के M cross N ways होगे, ठीक है, example से समय लेते हैं, ठीक है, यहाँ पर ये example पहले देख लेते हैं, अब मैंने math की 40 books थी, math की 40 books थी, और science की हमारे पास 50 books थी, अब मैंने एक लड़के को बेजा, पहले मैंने लड़के को कहा था, कि आप कोई एक book ले आए, या math की ले आए, या science की, लेकिन अब मैं लड़के को कहूंगा, math और science, दोन्नों की एक book लेकर आए, यानि कि उसका काम उसी वकत मकमल होगा, जब ये दोन्नों books एक लेकर इसके हम कर देते हैं two books हैं, और इसके हम कर देते हैं three books है, ठीक है, अब देखे, वो पहली दफ़ा गया, और math की M1 वाली book उठाएगा, ठीक है, और यहां पे science की वो तीनों में से एक book उठा सकता है, यानि कि math की होगी math number one, और science की वो कोई भी एक book ले सकता है, ठीक है, इन two के साथ science 3 की book उठाले, ठीक है, यानि कि यही चीज है, तो एक ये way, दूसरा ये, तीसरा ये, चोथा way, ये, पांचवा, ये, छटा ये, तो इस काम को मकंबल करने के two multiply by three ways है, यानि कि total six ways होंगे, लगी बात की समय, ठीक है, लेकिन अगर मैं कहता कोई एक book लेके आनी है, तो वो two plus three होता है, यानि कि five होता, लेकिन अगर दोने book लेके आनी है, तो वो six होगा, तो ये हमारे पास example आ गए, example number five, देखें जी कि एक drama club है, Central University में, ठीक है, तो वहाँ पे, छे आदमी और आठ वोमन, far leading male or female, छे आदमी और, six men and eight women है, यानि कि six women है, और eight woman है, और आठ помन है, और six men है हमारे पास, six men है, ठीक है, six men है और eight women है, ठीक है? और उनोंने कहा है कि वहाँ पर एक drama है, तो drama के लिए एक pair चाहिए, एक couple चाहिए, तो couple चाहिए, जिसमें एक हमारे पास आदमी हो और एक woman हो, ठीक है, तो वह कपल को कितने तरीकों से select कर सकता है, थीक है, तो यहाँ से देखें, उसने पहली woman लिया और आगे, इन छे में से किसी एक Cool, किसी एक चोटा और इसी तरह पांच बर इसी तरह चटा चटे के साथ भी स्लेक्ट करने के लिए उसके पास 8 वूमन है तो आठ एक बार आठ दो बार 16 आठ तीन बार 24 आठ चार बर चार बर चार पार 5 बर चालिए 6 बर 48 यानि के वो 8 को 6 से मल्ट्प्लाइ करेंगा तो टोटल हमारे प करना है, दूसरी स्टेज यह है, इसको भी स्लेक्ट करना है, इस काम को करने के 6 तरीके हैं, इस काम को करने के 8 तरीके हैं, तो मुल्टिप्लाइ आपस में करेंगे, यानि कि हम से इसनें में लेकर वह ब defenceक्राइब प्सक्राइब और जीडेर को काम खुचत रूर से अ ci dมना टिक्रटर को to be मोरिकर्टकर डिर्लज का गोर में इस स्टै速र यहांरीया नौन फिर इनली पर गपिर आंवं से इससलिक गणा धार कि के यहां पर डिजट, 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 यहां पर डिजट और फिर next day no digit can be repeat digit को भी repeat नहीं हमने करना तो पहले place पर रखने के लिए हमारे पाद 10 digits की जगा होगी अब जो यहाँ पर रख दिया उसे छोड़ के बाकि 9 digits यहाँ रखने के लिए होगी 8 digits यहाँ और 7 digits यहाँ तो इन सभी को multiply करेंगे और यह हमारे पास answer आजएगा अगर वो कहता कि इन सभी digits में से यानि कि अगर हमने एक number plate बनानी है तो इन सभी digits में से यहाँ पर कोई एक digit रख दिया जाए कोई एक चीज रख दिया जाए या यह यानि कि इन में से कोई एक भी काम किया जाए तो हमारा license plate बन जाएगी license plate बन जाएगी तो फिर हम यहाँ पर plus का sign यूज करते है लेकिन उसने कहा है कि license plate उसी वकट बनेगी जब इन तमाम चीजों का यूज किया जाए तो यहाँ पर 26 चीज़े यूज किया सकते है यहाँ पर 25 यहाँ पर यह वारी चीज़े तो multiply करके जो answer आएगा वो हमारा यह वारा होगा अगर वो कहता इन छबी letter में से कोई एक letter select करें तो हमारी plate बनगे इन 25 में से कोई एक select करें plate बनगे तो उस वकित हम sum का use करते है लेकिन सभी को लेके चलना है तो इस वजा से हम यहाँ पर product rule apply करेंगे अब with repetition आप repeat भी कर सकते हैं तो पहले पर 26 रखें तो जो 26 हमने पहले पर रखें अब दुबारा वही letter हम यहाँ भी रख सकते हैं 26 10 digits है जो digit यहाँ पर रखा वो दबड़ा यहाँ भी रख सकते हैं अब भी 10 digits 10 digits 10 digits सभी को multiply करेंगे जो answer है को यह है अब उनों काया है कि if the repetition are allowed repetition allowed है in part b part b को हम लेके लेके ले हैं of plate having only wobble तो wobble हमारे पास सिरफ 5 ही होते हैं तो यहाँ पर आजाएगा हमारे पास 5 लेटर इसके लेका भी 5 लेटर आजाएगे ठीक है repetition allowed है and even digit and even digit 0 0 भी even digit है 2b, 4b, 6b, 8b तो यहाँ total 5 digit भी यहाँ भी 5 आएगा यहाँ भी 5 यहाँ भी 5 यहाँ भी 5 क्योंके repetition allowed है तो इन सभी को 5 को हम कितनी दफा multiply करेंगे 5, 5, 5, 6 दफा एक cell में 8 bit को store करवा सकते हैं और अगर हमने हमारे पास देके जिसको परते है नो data to store data कंप्यूटर में data को store करवाने के लिए एक bit होता है जो के 0 या 1 होता है ठीक है और एक cell जो होता है उसको हम bytes में store करते हैं ठीक है एक byte देके जी के एक 1,2,3,4,5,6,7,8 यह मैंने 8 खाने बना ले इस आठ खानों से मिलके एक cell बनेगा और यहां भी एक byte है यहां भी एक byte यहां भी एक byte यहां भी इस own byte और एक byte में 8 ही bit होते है ठीक है एक add the ant simple से दोबर हम लेके चलते हैं इसको कहां गयी मेरी यह वाली चीज़ है ठीक है अब देखिएगा 1,2,3,4,5,6,7,8 इन आठों पे computer हमारा भाइनरी पे चलता है यहां 1 या 0 आसकता है और अगर हमने इस सारे पे कोई चीज स्टोर करनी है तो किसी भी चीज़ को खाली नहीं हम रखते है यहांपी चीज़ को खाली नहीं रखता है अगर कोई character है, यहां कीज है यहां कीज है तो 1 आयंगा नहीं है तो 1 आयंगा नहीं है तो 0 तो यहांं पे 2 possibilities यहां पे и 1 नहीं था 0 तो reply hoping, यहां वी two possibilities 6 depending on top 1 रखता है और यह 8 places होते है यानिके अब पाहले तो आठ जगा थी ना, लेकिन अब बस 16 प्लेसी है, तो 16 प्लेसी मतलब के 2 को हम 16 दफा मुल्टिप्लाइ करवाएंगे, तो यह 2 की पावर 16, ठीक है, और यहाँ पर कहा गया है, के 32 बिट, लेकिन अब में और आठ बिट से मिलकि एक हमारे पास सैल बनता है, ग कम्बटर में कोई यह कम्प्यूटर में रोना तो बना लिया, अब यह में आठ बाइड और दो, तीन, चार, पांच, चे, साथ, आठ, यह आठ बिट का एक memory cell है, यानि कि यह 1 byte है, यह 64 का भी हो सकता है, यह 32 का भी हो सकता है, अगर 32 की बात करने हैं, तो इसमें 32 होंगे, एक, दो, तीन, चार्ड, यह 32 bits होंगे, ठीक है, और अगर मैंने 32 bits वाले पर data store करवाना है, पर आखता है, यानि कि 2 possibilities है, यह पर 2 possibilities है, यह पर यहाँ पर 2 constituटी यहाँ बात असे के लिए बटाया गया है, यह देखे, अगर 32 bits का है, तो यहाँ बट्राइय और चीज आज़गी, और अगर 60 bit का है, तो 2 को 60 दफ़ा multiply करके यह चीज आएगी, तो बस यही बात बताएगी, अब यहाँ पर example number 8 को देखते हैं, ठीक है, example number 8, last example होगे फिर इसके साथ इजाज़त, यहाँ पर क्या कहा गया है, एक simple सी बात है, मैं आपको बताता हूँ, इस example number 8 में, sum और product rule दोनों को यूज़ किया गया है, ठीक है, एक चोटी सी example आपको बता लिता हूँ, एक चोटी सी example ही है, यहाँ अपको होटल पे बेज़ आएग और कहा है, कि रोटियां और सालन लेके आना हैं, आपने क्या लेके आना है। रोटियां और सालन नहीं, यह तो पर डक्ट वाली हो जेगी, अगर हम नान की बात की जाए, तो नान कीमे वाला नान भी हो सकता है, ठीक है, और अल वाला नान भी हो सकता है, ठीक है, और अगर हम यहाँ पर बात करें, तो रोटियां सालन लेकर आ नहीं है, तो यहाँ पर डिफ्रेंट कंडिशन्स आ जाएंगी, वो कंडिशन्स कौन सी हो यहां पर different silence की choices होंगी, ठीक है, तो silent और रोटी अकटी लेकर आनी है, यानि कि एक काम नहीं हम कर सकते, silent के साथ रोटी लाजमी है, यानि कि यह दोनों चीज़े हैं, और silent और रोटी, यानि कि इन दोनों को multiply करेंगे, ठीक है, अब ये चीज़ अकेली ही है, इसको अकेला ही रहने दे, ये दो possibilities बनती है, और यहाँ example देता हूँ कि यहाँ पर रोटी यों को select करने की 4 possibilities थी, और silent को select करने की 3 possibilities, तो यानि कि इस काम को करने की 4-3 बार 12, पाइड़क्टर रूल लगाए, तो 12 possibilities हैं, यानि कि इस 6 का combination 2 के साथ आएगा, यानि कि इन 6 चीज़ों में से एक चीज़ दो दफा है, एक चीज़ दो दफा, यानि कि ये एक अल्यादा काम है, जिसको हमने product rule से किया है, ये एक अल्यादा काम है, जिसको product rule से किया है, अब इन दो कामों में से एक काम को सेलेक्ट करना है, तो इसके लिए हम सामरूल अप्लाय करके यह वरी चीज़ आजएगे, अमियत करता हम समझ आए होगे, इसके साथ इजाज़न देजे, अल्हाफिस, अल्वेस टेया पी, थैंक्स, अमझे लगता इतना अच्छा या खास ब